नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज 69 में। मैं हूं आपके साथ अंकिता और बढ़ते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर।
जैसे जैसे गर्मी तेज हो रही है, ग्रामीण अंचलों में पीने के पानी की समस्या उत्पन्न होने लगी है। लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी मंत्री संपतिया उइके ने इस बात को गंभीरता से लेते हुए मुख्यमंत्री मोहन यादव से आग्रह कर पीएससी से नियुक्त हुए 50 अनुविभागीय अधिकारियों को नियुक्ति पत्र सौंपा। इस नियुक्ति से विभाग में लंबे समय से खाली पड़े पदों पर युवाओं की नियुक्ति से जनता की समस्या का समाधान हो सकेगा। लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी मंत्री उइके ने मुख्यमंत्री के प्रति आभार ज्ञापित करते हुए कहा है कि हमारी डबल इंजन की सरकार माननीय नरेंद्र मोदी जी के सबका साथ, सबका विश्वास और सबका विकास के सपने को पूर्ण कर रही है। न्यूज़ 69 के लिए भोपाल से आदिल खान की रिपोर्ट।
यहाँ पे जिस तरीके से पूरे दतिया ज़िले में 605 हमारे ऐसे ग्राम हैं जिसमें हमारे पीएचई के माध्यम से 500 सॉरी चार सौ बावन ऐसे गांव हैं जिसकी स्वीकृति मिली हुई है। और आ, मैंने पूरी बैठक में अवलोकन की जिस पे अच्छा काम है। पूर्व में अठहत्तर काम थे वो पूर्व के थे पर अभी जो स्वीकृति मिली है वो चार सौ बावन ग्राम की मिली हुई है और लगभग यहाँ पे 87 परसेंट काम हो गए और मैं बहुत ही बधाई देती हूँ हमारे सभी वर्करों को, सभी हमारे जनप्रतिनिधियों को कि सबके सहयोग से बहुत अच्छे काम हुए हैं और जनमन योजना के तहत पे भी यहाँ पे बहुत अच्छा काम हुए हैं। मुझे बहुत प्रसन्नता है कि माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने जिस तरीके से हमारी पिछड़ी जनजाति ऐसे वर्ग के लिए उन्होंने एक स्पेशल योजना का लॉन्च किया और बहुत कम समय में हमारी ये योजना अच्छा सफल हुआ और मुझे ऐसा लग रहा है कि होली तक हमारे दतिया के हंड्रेड परसेंट जनमन योजनाओं में हो जाएंगे और मुझे बहुत प्रसन्नता हुई। और जिस तरह से यहाँ पे अभी मैंने देखा कि हमारे ऐसे मौर्य जी हैं, ये हमारे मिश्रा जी हैं और सभी हमारे एसडीओ उपयंत्री सब लोगों ने बहुत उत्साह के साथ काम कर रहे हैं। और अभी जिस तरीके से आप सब लोगों ने मुझे विश्वास दिलाया है कि बहुत जल्दी हम लोगों ने जनमन योजना के तहत पे जो हमारे सारिया जनजाति पिछड़े ऐसे वर्ग के लोग हैं उन सभी का काम बहुत जल्दी कंप्लीट होगा और उनको अच्छा पानी जिस तरीके से माननीय प्रधानमंत्री की मंशा है कि हर घर घर जल नल और नल से जल तक के पानी पहुंचाने का काम हम सब लोग करेंगे।
मैडम ग्रामीण इलाकों में देखा है कि जो स्कूल की पे टंकियाँ बनी हुई हैं वो जब से बनी है आज तक उनमें पानी नहीं पहुंचा है।
हम्म।
ना ही अभी तक जो जल जीवन मिशन और योजना है वो क्रियान्वित नज़र आ रही है।
नहीं, ऐसा नहीं है। पानी की जो आंगनवाड़ी है, आंगनवाड़ी में पानी देने का हो या स्कूल के स्कूल भवन में पानी देने का हो या हमारे शौचालय में पानी देने का हो, ये हमारे विभाग ने कंप्लीट करके दे दिया। बट जो आपके प्रश्न हैं उसमें मैं मानती हूँ कि जो स्कूल हमारे गांव से बाहर रहते हैं, शहर से दूर रहते हैं, इसके कारण से जो लोगों ने तोड़ के चोरी करके और ले गए होंगे टोटी वगैरह, उसके कारण से पानी टंकी का बाहर निकल आता है। पर उसके लिए भी हम लोगों ने एक गाइडलाइन बनाया है कि जो भी टंकियाँ वहाँ पे लगी हुई हैं, जहाँ पे भी पीएचई के माध्यम से जहाँ टोटी लगी हुई है, उसके रख रखाव हमारे पीएचई ने यदि हैंड ओवर कर दिया स्कूल को या आंगनवाड़ी को, तो उनकी भी जिम्मेदारी बनती है कि उसके रख रखाव हम देख रेख करें। यदि टोटी टूट गई है तो उसको टोटी लगाएं, यदि टंकी की टंकी टूटी है तो टंकी को हम बदलाएं। ये जिम्मेदारी भी हमारी स्कूल प्रांगण की बनती है। उसके लिए हम लोगों ने एक निर्देश भी किया है कि जो यदि काम कंप्लीट हो जाते हैं तो ग्रामीण में यदि हम देखें तो पंचायत स्तर पे हमारी योजना कंप्लीट हो गई है, तो उस योजना को हम हैंड ओवर किसको करते हैं? पंचायत को करते हैं। जो भी ठेकेदार रहता है वो पंचायत को हैंड ओवर करता है कि अब हमारे इस ग्राम पंचायत के काम कंप्लीट हो गया है और कंप्लीट होने के बाद अब हम आपको सौंप रहे हैं। अब चलाने की जिम्मेदारी पंचायत की होती है।
मैडम को, कुछ टंकियाँ भी अभी अधूरी पड़ी हैं और काफ़ी समय उनका निकल भी चुका है। क्या ठेकेदारों के खिलाफ कोई कार्रवाई?
मैंने जैसे कहा कि 2020 में ये योजना का शुभारंभ हुआ, 2019 में शुभारंभ हुआ 15 अगस्त को, और 15 अगस्त 2019 को माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने लाल किले से इसकी घोषणा किए थे और मध्य प्रदेश में 2020 में इसका शुभारंभ हुआ। और मध्य प्रदेश की धरती में जैसे ही शुभारंभ किए और इसके बाद कोरोना आ गया, इसके चलते दो साल ढाई साल हमारा खराब हुआ। आज 2024 चल रहा है, हमारे 80 परसेंट काम यहाँ का बताती हूँ, 80 परसेंट काम दतिया का कंप्लीट होने जा रहा है। हमारे मध्य प्रदेश के ऑल ओवर हम देखें तो 60 परसेंट हमारा काम हो गया है, 40 परसेंट अभी हमारी बाकी है। उसके लिए हमारे पूरे मैदानी अमला पूरी लगी हुई है, हमारी प्रशासन, हमारे जनप्रतिनिधि, हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री जी लगातार उसकी समीक्षा कर रहे हैं। माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री लगातार नज़र रखे हैं।
Thank.
इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। तब तक के लिए धन्यवाद।